दर्शकों ने देखे हिंदी सिनेमा के कुछ बेहतरीन एक्शन सीन्स और स्टंट्स, जिनकी तुलना हॉलीवुड फिल्मों के एक्शन सीन्स के साथ की गई। हर बार की तरह इस फिल्म में भी अक्षय कुमार ने अपने सारे स्टंट्स खुद ही किए। कई सीन्स में तो उन्हें पूरे सुरक्षा उपकरण मिल गए, मगर कुछ सीन्स ऐसे भी थे जहां ये संभव नहीं हो पाया। खास तौर से वो सीन जब अक्षय को बुल फाइटिंग करनी पड़ी। फिल्म के मार्शल आर्ट सीक्वेंसेस काफी पसंद किए गए। Kungfu, कराटे और टाइकोंडो तो कई फिल्मों में दिख जाते हैं, मगर Awara Paagal Diwana के कई एक्शन सीक्वेंसेस थाईलैंड के मशहूर मार्शल आर्ट क्राबी क्रोबोंग पर आधारित है। इसके अलावा कई फाइट सीन्स में Ninja weapons भी इस्तेमाल किए गए हैं। इस फिल्म में आरती छाबड़िया और राहुल देव की जगह किसे साइन किया जाना था? कहां शूटिंग करते वक्त जॉनी लीवर को एहसास हुआ कि india के बाहर भी उनके काफी फैंस हैं? वो एक्शन सीक्वेंसेस जो हॉलीवुड फिल्म मैट्रिक्स की याद दिलाते हैं, उनकी शूटिंग कैसे हुई? फिल्म के गानों की शूटिंग में क्या था खास? आप बस मेरे साथ फिल्म देखते रहिए, ये सारे जवाब खुद ब खुद मिल जाएंगे। तो कई हॉलीवुड फिल्मों में एक्शन सीन्स कोरियोग्राफ कर चुके हैं। Awara Paagal Diwana के एक्शन सीन्स की रिहर्सल्स पहले हॉलीवुड के एक स्टूडियो में की गई और india में रिहर्सल्स के टेप्स भेजे गए और तब जाके ये सीन्स शूट हुए। कुछ सीन्स न्यूयॉर्क के सबसे मशहूर चौराहे Times Square पर फिल्माए गए। फिल्म की शूटिंग के कुछ दिनों बाद 11 सितंबर 2001 में अमेरिका में आतंकवादी हमले हुए थे, जिनकी वजह से ये दोनों टावर्स न्यूयॉर्क के नक्शे से हमेशा के लिए मिट गए। आरती के पिता भी एक dentist हैं। फिल्मों में आने से पहले आरती साल 2000 में Miss India चुनी गई थी। उन्होंने बॉलीवुड में डेब्यू किया था तुमसे अच्छा कौन है के साथ। Awara Paagal Diwana उस वक्त तक उनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म थी। एक हसीना एक दीवाना, इस गाने की शूटिंग के लिए स्पेन में पूरा बुल रिंग हायर किया गया था। यहाँ पर भी अक्षय कुमार ने अपने ज्यादातर स्टंट्स खुद करने का फैसला किया। Awara Paagal Diwana को अपने एक्शन सीन्स के साथ कॉमेडी सीन्स के लिए भी याद किया जाता है। छोटा छतरी के रूप में जॉनी लीवर और मनीलाल के रूप में परेश रावल ने जबरदस्त परफॉर्मेंसेस दिए हैं। हमेशा सभी का नाम भूल जाने वाले मनीलाल को लोग आज भी नहीं भूले हैं। एक कॉमेडियन के तौर पर परेश रावल ने पहला फिल्म फेयर 2001 में हेरा फेरी के लिए जीता था। उसके 2 साल बाद एक बार फिर उन्होंने Awara Paagal Diwana के लिए इसी कैटेगरी में अवार्ड जीता। इटली में फिल्म की शूटिंग खत्म होने के बाद जॉनी लीवर मिलान के एयरपोर्ट पर अपनी फ्लाइट का इंतजार कर रहे थे। तभी एक ऑस्ट्रियन महिला ने उनसे ऑटोग्राफ मांगा। देखते ही देखते लोगों को पता चल गया कि यहाँ बॉलीवुड के एक मशहूर कलाकार आए हुए हैं। फिर क्या था, जॉनी भाई को भीड़ ने घेर लिया। हॉलीवुड के स्टार जॉर्ज क्लूनी भी इसी एयरपोर्ट पर थे। भीड़ को देखकर उन्हें भी बड़ा आश्चर्य हुआ और वो भी जॉनी भाई को देखे बिना नहीं रह पाए। Awara Paagal Diwana में विक्रांत के किरदार के लिए सबसे पहले जैकी श्रॉफ के बारे में सोचा गया, लेकिन हालात कुछ ऐसे बने कि जैकी श्रॉफ ये रोल नहीं कर पाए। ट्विंकल खन्ना को साइन किया गया था, मगर अक्षय के साथ शादी तय होने के बाद ट्विंकल ने फिल्में करनी ही छोड़ दी और ये रोल मिला आरती छाबड़िया को। Awara Paagal Diwana में आगे जो आप मोटरसाइकिल स्टंट्स देखेंगे, वैसे स्टंट्स हिंदी सिनेमा में पहले कभी नहीं देखे गए। हर बाइकर का सपना होता है कि वो इस तरह की बाइक्स को चलाने में एक्सपर्ट हो जाए और अलग अलग तरह के स्टंट्स कर सके। हालांकि फिल्म न्यूयॉर्क में बेस्ड थी, लेकिन जब बारी आई क्लाइमैक्स दीवाना की शूटिंग 15 दिनों तक ओमान की राजधानी मस्कट में की गई। 200 लोगों के इंडियन क्रू के साथ ओमान के लोगों ने भी इस शूटिंग में हिस्सा लिया। कि गवर्नमेंट ने फिल्म के क्रू को पूरा सपोर्ट देने का वादा किया था और इसीलिए फिल्म को वहां शूट किया गया। इस तरह के चाकुओं को स्विच ब्लेड नाइफ कहते हैं। अमेरिका में अक्सर क्रिमिनल्स इस तरह के चाकू रखते हैं। ये चाकू चलाने के लिए अक्षय को काफ़ी प्रैक्टिस करनी पड़ी, क्योंकि बिना प्रैक्टिस किए इस चाकू को चलाने में उनका हाथ घायल हो सकता था। ज़बरदस्त स्टंट्स और बेहतरीन कॉमेडी। ये फिल्म कब खत्म हो गई पता ही नहीं चला। ऐसी ही कई मसालेदार महामूवीज मैं आपके लिए लाती रहूंगी, तो एक्स्ट्रा शॉट्स के साथ फिल्में देखने की अपनी आदत को बरकरार रखिए। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे एक और सुपरहिट महामूवी और एक्स्ट्रा शॉट्स के साथ। तब तक के लिए शुभ रात्रि, शब खैर।